अगर ज़िंदगी में कुछ पाना हो तो तरीके बदलो, इरादे नहीं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 22 अगस्त और देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो को PDF फाइल के लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उसमें क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोस को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बगल में बेल आइकन उसको जरूर ऑन कर लें, ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस इसी तरह मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। पहला क्वेश्चन दोस्तों, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आगामी एग्जाम्स के लिए। दोस्तों एशियाई खेलों में जो तो स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं विनेश फोगट, यानी ऑप्शन डी राइट है, विनेश फोगट। देखिए दोस्तों आपको बता दी कि आपके इंडोनेशिया में अठारहवें एशियाई खेलों में भारत को अपना दूसरा स्वर्ण पदक मिला है। आपको बता दें कि विनेश फोगट ने महिला कुश्ती में 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल के फाइनल में जो तो जापान की यूकी आयरी को हराया है। किसको हराया है? जापान की यूकी आयरी को। 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल में हराया, ठीक है। किसको हराया? जापान की यूकी आयरी को। आपको बता दें किसी जीत के साथ विनेश ने जो है तो इतिहास बनाया है, क्योंकि आपको बता दें कि वो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली, गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि एशियाई खेल जो है 2018 की मेज़बानी इंडोनेशिया का जकार्ता और पालेमबैंग शहर कर रहा है। और एशियाई खेल 2018 का शुभंकर क्या दोस्तों, मैस्कट क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्योंकि कई बार एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो भिन्न भिन्न काका और अतंग, भिन्न भिन्न काका और अतंग जो है तो एशियाई खेल 2018 का शुभंकर है। क्या है शुभंकर? भिन्न भिन्न काका और अतंग। और इन्होंने किसको हराया है? तो जापान की यूकी आयरी को। और 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल में जो है तो इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल। तो भारत के लिए बहुत गर्व की बात है, ठीक है। तो एशियाई खेलों से रिलेटेड भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन पहले बता चुका हूँ, लेकिन एक बार फिर से बता देता हूँ तो आगे बिल्कुल कंठस्थ हो जाए, बिल्कुल एग्जाम में कोई भी गलती आप ना करें। तो एशियाई खेलों को स्टार्ट कब हुआ था, ये प्रारंभ कब हुआ था? तो 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को नई दिल्ली में शुरू हुआ था। पहली बार कब हुआ था? 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को नई दिल्ली में, ठीक है। इसके अलावा बात बता दें दोस्तों कि जो एशियाई खेल 2018 कहाँ हो रहा है? जकार्ता के इंडोनेशिया के पालेमबैंग शहरों में। और इससे पहले का कहाँ हुआ था? तो वो हुआ था दक्षिण कोरिया के इंचियोन में, ठीक है। इंचियोन दक्षिण कोरिया में 2014 में हुआ था, ठीक है। और अगला कहाँ पे होगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो अगला होगा दोस्तों चीन के हांगझू शहर में। 2022 का एशियाई खेल कहाँ पे होगा? तो 2022 का एशियाई खेल होगा चीन के हांगझू शहर में।
और आपको बता दें 2014 में दोस्तों भारत का जो तो आठवीं रैंकिंग थी इस खेल में, पहले नंबर पर चाइना, भारत 57 मेडल के साथ आठवें स्थान पर था। ठीक है, चलिए इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें एशियाई खेलों से रिलेटेड और सारे बहुत सारे फैक्ट्स। यहाँ पे कमलजीत संधू, कमलजीत संधू से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। दोस्तों आपको बता दें कमलजीत संधू जो है तो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी। ठीक है, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? कमलजीत संधू। ठीक है, वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पे पीवी सिंधु की। दोस्तों पीवी सिंधु जो है तो आपको बता दें कि ओलंपिक बैडमिंटन में रजत पदक जीतने वाली प्रथम महिला जो थी, विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में पहली महिला कौन थी? पीवी सिंधु। ठीक है, तो ओलंपिक बैडमिंटन में रजत पदक जीतने वाली प्रथम महिला एवं विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में महिला एकल खिताब जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? पीवी सिंधु। वहीं बात करें दोस्तों कर्णम मल्लेश्वरी की, तो ओलंपिक में कोई पदक प्राप्त करने वाली प्रथम महिला थी कर्णम मल्लेश्वरी, जो कि कांस्य पदक मिला था उनको। ठीक है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो कर्णम मल्लेश्वरी ओलंपिक में कोई पदक प्राप्त करने वाली प्रथम महिला थी कर्णम मल्लेश्वरी। ठीक है, तो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई हैं? ये बन गई विनेश फोगट। दोस्तों यहाँ पे इंडोनेशिया की बात करें तो इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता। और आपको बता दें कि इंडोनेशिया में दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान का जो मुख्यालय है वो आसियान का मुख्यालय। आसियान का क्या है full form? Association of South East Asian Nations. क्या है full form? Association of South East Asian Nations. पूछ लेता है कि आसियान का स्थापना कब हुई थी, तो ये तो 8 अगस्त 1967 में। कब हुई थी? 8 अगस्त 1967 में। और आसिया वो इंडोनेशिया के जो वर्तमान प्रेसिडेंट है वो जोको विडोडो। कौन है प्रेसिडेंट इंडोनेशिया के वर्तमान में? जोको विडोडो। इसके अलावा दोस्तों बता दें कि आसियान को जो 2018 में शिखर सम्मेलन हुआ था वो तो सिंगापुर में। सम्मेलन भी पूछा जा सकता है आसियान का, तो ये हुआ था जो तैंतीसवां शिखर सम्मेलन सिंगापुर में, और अगला कहाँ पे होगा? थाईलैंड में होगा। शिखर सम्मेलन समिट्स भी आपको याद रखनी है। ठीक है, तो एशियाई खेलों में एशियाई गेम्स 2018 में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई हैं? ये बन गई विनेश फोगट। इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है। ठीक है, इतने सारे फैक्ट आप बिल्कुल नोट्स करते चलिए, इसको नोट जरूर कर लीजिए और इसको रिवीजन करते रहिए ताकि आपको बिल्कुल याद रहे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर सभी एग्जाम में पूछा आता है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नेक्स्ट है, बिहार के नए राज्यपाल कौन बन गए हैं? दोस्तों बिहार के नए राज्यपाल बन गए हैं लालजी टंडन। कौन बन गए हैं? लालजी टंडन। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि जो बिहार के नए राज्यपाल बन गए लालजी टंडन, इन्होंने सत्यपाल मलिक का स्थान लिया है। किसका? सत्यपाल मलिक का। और आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पे गंगा प्रसाद जो है तो सिक्किम के नए राज्यपाल बन गए हैं। ठीक है, किसके? सिक्किम के नए राज्यपाल कौन बन गए? गंगा प्रसाद। हम बात करें सत्यदेव नारायण आर्य की, तो ये बन गए हरियाणा के नए राज्यपाल। ये नोट कर लीजिए, ठीक है, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, बिल्कुल नोट कर लीजिए, साथ ही आपको PDF में भी मिल जाएगा, लेकिन अभी नोट करके आप रिवीजन कर लीजिए। देखिए जो लालजी टंडन है बन गए बिहार के नए राज्यपाल, और गंगा प्रसाद बन गए सिक्किम के नए राज्यपाल। ठीक है, और हरियाणा के नए राज्यपाल बने सत्यदेव नारायण आर्य। आपको बता दें दोस्तों कि गंगा प्रसाद पहले मेघालय के राज्यपाल थे। कहाँ के राज्यपाल थे? मेघालय के राज्यपाल थे, जो अब सिक्किम के राज्यपाल बनाए गए हैं।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल कौन होंगे? जम्मू कश्मीर के नए गवर्नर जो है कौन होंगे? तो ये इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सत्यपाल मलिक। कौन होंगे? सत्यपाल मलिक। इन्होंने एन एन वोहरा का स्थान लिया है। ठीक है, वहीं बात करें आनंदीबेन पटेल की, दोस्तों आनंदीबेन पटेल वर्तमान में एमपी और छत्तीसगढ़ की राज्यपाल हैं। एमपी के साथ साथ इनको छत्तीसगढ़ का अतिरिक्त प्रभार मिला है, क्योंकि अभी हाल ही में जो तो बलराम दास जी टंडन का निधन हो गया था पद पर रहते हुए। ठीक है, चौदह अगस्त को बलराम दास जी टंडन का निधन हो गया था। तो एमपी मध्य प्रदेश के साथ साथ छत्तीसगढ़ के जो अतिरिक्त प्रभार है वो आनंदीबेन पटेल के पास। ठीक, वहीं बात करें राम नाईक की, तो राम नाईक जी वर्तमान में यूपी के राज्यपाल हैं। एक बार मैं आपको सारे राज्यपाल रिपीट कर रहा हूँ। देखिए, बिहार के नए राज्यपाल बन गए हैं लालजी टंडन। आप नोट करते चलिए मेरे साथ। बिहार के नए गवर्नर लालजी टंडन, जम्मू कश्मीर के नए गवर्नर सत्यपाल मलिक, सिक्किम के नए गवर्नर हैं गंगा प्रसाद, हरियाणा के नए गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण शर्मा, सॉरी सत्यदेव नारायण आर्य, और उत्तराखंड के नए राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य, और मेघालय के राज्यपाल हैं तथागत राय, त्रिपुरा के नए राज्यपाल बन गए कप्तान सिंह सोलंकी। देखिए आपको बता दें गंगा प्रसाद जो तो पहले मेघालय के राज्यपाल थे, जो अब सिक्किम के राज्यपाल बन गए हैं। वहीं तथागत राय पहले त्रिपुरा के राज्यपाल थे, जिन्हें मेघालय का राज्यपाल बनाया गया है। वहीं कप्तान सिंह सोलंकी पहले हरियाणा के राज्यपाल थे, जिन्हें अब त्रिपुरा का राज्यपाल बनाया गया है। ठीक है, तो जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल कौन होंगे? ये होंगे दोस्तों सत्यपाल मलिक। एन एन बोहरा का स्थान लिया है। सत्यपाल मलिक पहले बिहार के राज्यपाल थे, जिन्हें बिहार का राज्यपाल अब कौन बन गया है? लालजी टंडन। पूरा दोस्तों आपको लगता है पूरा मिक्स हो गया होगा, एक बार फिर से सुन लीजिएगा। तो वीडियो पॉज करके आप एक बार फिर सुन लीजिएगा, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नोट्स नोट कर लीजिए आप लोग, तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, एशियाई खेल दो अठारह में 10 मीटर एयर पिस्टल में सौरभ चौधरी ने कौन सा मेडल जीता है? दोस्तों एशियाई खेल 2018 में तो 10 मीटर एयर पिस्टल में सौरभ चौधरी ने गोल्ड मेडल जीत लिया है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि सौरभ चौधरी ने जो है तो इंडोनेशिया में 10 मीटर एयर पिस्टल फाइनल में दुनिया के अन्य प्रतिद्वंदियों को हराकर 16 वर्षीय सौरभ चौधरी ने एशियाई खेलों में इतिहास में स्वर्ण पदक जीतने वाले पांचवें भारतीय शूटर हैं। ठीक है, तो एशियाई खेल दो अठारह में 10 मीटर एयर पिस्टल में सौरभ चौधरी ने कौन सा मेडल जीता है? तो स्वर्ण गोल्ड मेडल इन्होंने जीत लिया है। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि एशियाई खेलों में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है 2018 में? तो जीता है पहलवान बजरंग पूनिया ने। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने किन चुनावों के लिए नोटा का प्रयोग नहीं किए जाने का जो तो आदेश सुनाया है? सुप्रीम कोर्ट ने किन चुनावों के लिए नोटा का प्रयोग नहीं करने के लिए आदेश सुनाया है? तो सुनाया दोस्तों राज्यसभा चुनाव के लिए। ठीक है, राज्यसभा के लिए नहीं सुनाया। देखिए नोटा का फुल फॉर्म क्या है यहाँ पे? नन ऑफ द एबव. क्या है? नन ऑफ द एबव, यानी इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है उपरोक्त उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी नोटा विकल्प राज्यसभा चुनाव में मतदान के लिए लागू नहीं होगा। और यह निर्णय सीजेआई जो है भारत के chief justice of India Deepak Mishra और जस्टिस एम एन खानविलकर और डी वाई चंद्रचूड़ समेत जस्टिस की एक बेंच ने ये किया है। ठीक है, बेंच ने कहा है कि नोटा विकल्प केवल सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार और प्रत्यक्ष चुनाव के लिए है, न कि राज्यसभा में किए गए एकल हस्तांतरणीय वोट के माध्यम से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा आयोजित चुनावों के लिए। राज्यसभा का चुनाव कैसा होता है? एकल हस्तांतरणीय वोट के माध्यम से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कुन किन चुनावों के लिए नोटा का प्रयोग नहीं किए जाने का आदेश सुनाया है? तो सुनाया है राज्यसभा चुनाव के लिए। ठीक है, राज्यसभा चुनावों के लिए। चलिए दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा राज, राज्यसभा के बारे में जान लेते हैं। तो बता दें आपको दोस्तों, राज्यसभा जो है तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 80 के तहत संसद का उच्च सदन जो तो राज्यसभा कहा जाता है। ठीक है, संसद का उच्च सदन है राज्यसभा, निम्न सदन है लोकसभा। और राज्यसभा की जो मैक्सिमम सदस्य संख्या 250 हो सकती है और इनके सदस्यों की वर्तमान सदस्य संख्या कितनी? 245 है। ठीक है, न्यूनतम आयु सीमा क्या है राज्यसभा के सदस्यता के लिए? तो न्यूनतम आयु होनी चाहिए 30 वर्ष की आयु होनी चाहिए। और राज्यसभा का जो पदेन सभापति होता है वो भारत का उपराष्ट्रपति होता है, जो कि वर्तमान में वेंकैया नायडू जी हैं। ठीक है, उपराष्ट्रपति भारत के राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। और आपको बता दें कि जो उपसभापति अभी हाल ही में नियुक्त किए गए हरिवंश सिंह को जो तो उपसभापति नियुक्त किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पेटीएम ने किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? दोस्तों पेटीएम ने जो है तो अलीबाबा ग्रुप के साथ, जो कि चाइना की कंपनी है, अलीबाबा ग्रुप के साथ एक साझेदारी की। देखिए दोस्तों आपको बता दें, डिजिटल पेमेंट कंपनी जो है पेटीएम ने एआई आधारित cloud computing platform Paytm AI cloud launch करने के लिए चीन के अलीबाबा के साथ साझेदारी की है। आपको बता दें कि प्लेटफॉर्म उन डेवलपर्स, स्टार्टअप्स और इंटरप्राइजेज के लिए है जो व्यवसाय केंद्रित ऐप्स प्रदान करेगा जिन्हें क्लाउड कंप्यूटिंग समाधान की आवश्यकता है, और इसमें ग्राहक जो तो आसान से एकीकृत भुगतान शामिल है। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें कि जो अलीबाबा क्लाउड कंप्यूटिंग बिजनेस इसे जनवरी में मुंबई में अपना पहला भारत डाटा सेंटर खोला था। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों पेटीएम के बारे में जान लेते हैं। पेटीएम की स्थापना हुई थी दोस्तों 2010 में। इसके फाउंडर थे विजय शेखर शर्मा, जो कि वर्तमान में इसके सीईओ भी हैं। विजय शेखर शर्मा फाउंडर थे पेटीएम के, और वर्तमान सीईओ कौन है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वो विजय शेखर शर्मा। पेटीएम का हेडक्वार्टर है नोएडा यूपी। पेटीएम के बारे में आप सबको पता है, आप लोग पेटीएम यूज़ भी करते होंगे। ठीक है, बात करें यहाँ पे अलीबाबा की दोस्तों, तो अलीबाबा जो तो चाइना की एक ई कॉमर्स कंपनी है। इसके फाउंडर थे जैक मा। इसकी स्थापना हुई थी अलीबाबा की 1999 में, 4 अप्रैल 1999 में। इसका हेडक्वार्टर है अलीबाबा कंपनी का चीन के हांगझू में। ठीक है, और सीईओ कौन है अलीबाबा के? तो वर्तमान सीईओ है डेनियल जांग। ठीक है, डेनियल जांग है। ये जो सीईओ वगैरह मैं बता रहा हूँ, ये सारे रेलवे एग्जाम और अन्य एग्जाम में बहुत पूछा जा रहा है, तो आप बिल्कुल नोट करते चलिएगा और रिवीजन करते चलिएगा। ठीक है, तो पेटीएम ने किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो ये की अलीबाबा ग्रुप के साथ। चलिए अब देख लेते हैं कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, एशियाई खेल 2018 में भारत को पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया था? इसका राइट आंसर दोस्तों बजरंग पूनिया, पहलवान बजरंग पूनिया ने दिया था। लगभग सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था। ठीक है, अब देख लेते हैं आज का सवाल। आज का क्वेश्चन क्या है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है।
डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2017 पुरस्कार की सम्मानित किया गया है। तो डब्ल्यू एच ओ विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2017 पुरस्कार सम्मानित किसको किया गया है? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं। यदि आपने कल की वीडियोस देखी हो तो आपको आंसर पता हो, यदि आंसर पता हो तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। कल की वीडियो जस्ट यहाँ पे प्ले होगी तो आप जरूर देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चन है, ठीक है। उसके साथ साथ मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं करंट अफेयर्स के, लास्ट सिक्स मंथ के करंट अफेयर्स के वीडियोज़ यहाँ पे प्ले होगे, प्ले होगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी की लिंक मिल जाएगी आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।